हलो दोस्तों कैसा अब लोग मेरा नमेर रजा खान आप देख रहे है टेक बॉक्स दोस्तों कल मैंने इवेंजर इंड गेम को किस तरह डाउनलोड करेंगे इसमें डेडिकेटड वीडियो बनाया आप नहीं देखा है तो जाके देखिए बहुत ही अच्छा ग्राफिक वगड तरफ से आ रही है दोस्तों फेस्बुक भी अपना जो मेसेंजर है वो डिक्स्टॉफ वर्जन पर लाउंच कर दिया है दोस्तों यह अभी आयोस में आया है अभी विंडोस में नहीं आया है जब यह आएगा तो इसकी सारी डेटेल हम आपको देंगे चलिए आगे बढ़त आगे जो टेक्नियूज आ रहा है वो रियलमी 3 के तरफ से रहा है रियलमी 3 प्रो जो दोस्तों 14 माई को मलेशिया में लॉंच होगा दोस्तों मलेशिया वाले इंडिया से पीछे हैं चलिए इस बात की खुशी मनाईए चलिए आगे बढ़ता आगे जो टेक्नियूज आ रह गिया है पूरे वर्ड में मुबाइल बेचने के मामले में पहले इसमें आइफोन था भी हुआ भी हो गया तो बहुत इच्छी बात है चलिए आगे बढ़ता आगे जो टेक नियूज आ रहा है वो भी एपल के तरफ से आ रहा है ऐसा बताया जा रहा है कि इंडिया में आइफ में थिवेटर पॉइंट के नाम से जाना जाता है दोस्तों इसमें यह बताया जाएं कि सबसे ज्यादा मॉबायल कान सबक्रांबव है पूरी वर्λुमियों में और भस ने पे नमबर बात कर तेब चाइना की तो चैना में सबसे जयादा जो फोन भी है दोश्तों वह ओपो करिया 28000 का फोन है यह देखने में काफी खुबसूरत लगता है और एवेंजर एडिशन में तो और भी अच्छा लगता है चलिए आगे बढ़ते आगे जो टिक न्यूज आ रहा हूँ फोन पे की तरफ से आ रहा ऐसा बता जा रहा है कि फोन पे में एक कीबूर्ट फीचर साय जिसमें ट्रांजेक्शन करना हुआ असान तो आपने नहीं किया तो करिया और दोस्तों आप कुछ भूल रहे हैं अटेंडेंस लाइक करना लाइक करिए दोस्तों लाइक करने से हमें खुशी मिलती है और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजे ताके हम आपकी महमान नावाजी हमेशा कर सके चलिए आगे बढ़ते दोस्तों आगे जो टेक न्यूज आ रहा है दोस्तों वह हुआवी शौमी और उपो के तरफ से आ रहा है ऐसा बता जा रहा है कि इस हफते वह लोग सेजर लेंड जाएंगे और उन्हों वहां जाकर वह लोग 5G फोन जो है अपने अपने लॉंच करेंगे जैसे शौमी का दोस्तों मीम इस्थरी ओपो का रेनो और हुआवी का मेट 20 एक्स इस तरह का जो फोन है दोस्तों वह लोग लॉंच करेंगे वहां पर देखिया क्या होता है चलिए आगे बढ़ते आगे जो टेक न्यूज आ रहा है 4K LED स्मार्ट TV है दोस्तों जिसकी प्राइज है 4,49,990 मतलब 10 रुपय कम साड़े चार लाक की टीवी है और खुब्सूरत तो लग रहा है चार लाक लगेगा तो खुब्सूरत लगेगा चलिए आगे बढ़ते आगे जो ठीक न्यूज आ रहा है वह हम्डी गलोबिल की तरफ से आ रही है नोकिया 4.2 यूएस के मार्केट में लांच हो चुका है दोस्तों सेल में जा चुका है जिसकी प्राइज है 200 डॉलर 200 डॉलर कंवर्ट करिये तब तक हम आगे का नीज बताते हैं आगे जो टेक नीज आ रहा हो गूगल पिक्सल 3A और 3A एक्सल के तरफ से आ रहा है ऐसा बता चाहरा कि उनकी लॉंच इवेंट डेट कंफॉर्म हो चुकी है 8 माई को यह लॉंच होगा दोस्तों देखने में काफी खुब्सूरत लगता है जो पिक्सल 3A है वह स्नाइब ड्राइगन 670 प्रोसेसर पर आता है और एक्सल जो है वह 17 प्रोसेसर पर है जिसमें लो नैटिंग कंडिशन में काफी अच्छा पिक्चर क्लिक हो रहा है दोस्तों अगर आपने अभी तक नहीं किया अपडेट तो करिए 10.3 इस तरह का कुछ है मेरे पास नहीं है मैं नहीं बता सकता आपके पास है बता दीजिए चलिए आगे बढ़ते आगे जो निवज आ रहा है वह शोमी की तरफ से आ रहा है जा रहा है कि यूके में अब मी 9 जो फ्लेक्शिप एडिशन है वह लॉंच होने वाला है 30 अप्रील को मतलब कल हो चुक है सौरी कल हो चुक है दोस्तों बहुत ही जल्दी लग रहा है इंडिया में आएगा चलिए बढ़ते कि में अन्यक्राट्राइग जो हो थीं हजार 551 है और मल्टी को जो है वह ग्यारा सुरी ग्यारा हजार 12 है तो इस तरह का कुछ आया है दोस्तों अब बात करतेंस के के चैश्य होतीर के विद्ट ट्रीक किया गया है एक ट्वीट किया गया जिसमें बहुत ही दूर का फोटो तो आया है चलिए अब इसमें बहुत सारी फास्ट मोड भी दिया गिया है जिसमें एक फोटो दीख रहा है देखने में ऐसा लग रहा है एक कार जा रहा है और दोस्तों लो लाइटनिंग कंडिशन में तो कमाल का फोटो आया दोस्तों यह 48 मेगापिक्सल का इसमें आयमेक्स 586 का प्रोसेसर है तो आप देखिए किस तरह का है चलिए आगे बढ़ता आगे जो टेक न्यूज आ रहा है वह असेंज जेन फोन 6Z के तरफ से आ रहा है इसके इसे सर्टिफिकेशन मिल चुका है स्नैपडागन 430 प्रोसेसर के साथ होगा बागे कुछ इसके डिटेल नहीं दे गए यह जैसे ही आएगा हम आपको सारी डिटेल देगे लेकिन इसकी प्राइज सही नहीं रहता है चलिए आगे बढ़ता है आप डील्स आ गया है दोस्तों तो चलिए डील्स की तरफ बढ़ एक रुपए में भी समान खरी सकते इस तरह का कुछ आया है देखिए आपको मिला की नहीं और दोस्तों अगली खाबर जो आ रही है डिल्स से रिलेटेड वो है शौमी रेड्मी गो ओपन सेल में जाने वाला है बहुत ही अच्छा फोन है लेकिन अभी असुस का एक फोन आ आ टाली ओूskेली जाता है